दोस्तों, मैं राज बोल रहा हूँ, ShareTreck में आपका स्वागत है। और ये वीडियो थोड़ा डिले हो गया क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, तो मैं इंग्लिश का वर्जन बनाने के बाद तुरंत नहीं बना सका, उसके लिए बहुत I am very sorry about that. लेकिन आज शुरू करते हैं इसी टॉपिक पर। ये टॉपिक है National Institute of Allergy and Infectious Disease द्वारा स्पॉन्सर किया हुआ एक स्टडी जो काफ़ी कामयाब रहा, जो एक प्रिवेंटिव वैक्सीन बनाने में कामयाब हो सकता है। तो इसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। चलो शुरू करते हैं वीडियो को यहीं पर। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है उसमें उसे मुझे आइडिया मिली क्योंकि एनआईएआईडी के द्वारा एक प्रेस रिलीज़ जारी हुई कुछ ही दिनों पहले और उसमें उन्होंने बहुत ही बढ़िया खबर दी थी। मैं आपको पहले प्रेस रिलीज़ बताता हूँ और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी होगा ताकि आप चाहिए तो वहाँ पर विज़िट करके देख सकते हैं, खुद आर्टिकल पढ़ सकते हैं। जैसे आप देखोगे इस आर्टिकल में, ये नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के वेबसाइट से है। ये कहता है कि एनआईएच ने एचआईवी एंटीबॉडी बनाया जो एनिमल्स को एचआईवी से बचाया है। तो ये प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट स्टडी है, यानी कि ये बहुत ही इंसानों में करने के पहले जो स्टडी होता है वो है। और इसमें कांटेक्ट दिया हुआ है Richard Koop, MD, N I A I D, और यहाँ पे लिखा है to schedule interviews please contact N I A I D. तो मैंने इनको इमीडिएटली कांटेक्ट किया इंग्लिश वर्जन बनाते ही, और उनका जवाब भी आया और उनका जवाब भी आया और उन्होंने कहा कि इस वक्त thank you for your inquiry, doctor Koop is not available to comment at this time. एक ही एक लाइन में उन्होंने हमें भगा दिया। uh, ये ये हमारी सबसे बड़ी समस्या है क्योंकि हम छोटे चैनल हैं, तो हमारे साथ uh, कोई मेजर इंस्टीट्यूशन जो है वो बात करना नहीं चाहती क्योंकि उनको लगता है कि इनके साथ बात करके टाइम वेस्ट हो जाएगा। हालांकि मैंने इसमें लिखा हुआ है कि हमारे पास लगभग 8000 लोग हैं, 9500, 6000 इंग्लिश चैनल में और 3500 लगभग हिंदी चैनल में, और सब लोगों को आपका जो रिसर्च है उसके बारे में जानकारी की ज़रूरत है, तो क्या आप हमारे साथ बात कर सकते हो थोड़ी देर के लिए? तो उसके लिए भी इन्होंने मना कर दिया है। तो दोस्तों, जो कि ये वीडियो काफ़ी लेट बना, इसलिए मैं आपको इंग्लिश वर्जन में जितना बताया था उससे ज़्यादा बताने वाला हूँ यहाँ पर डिटेल में, तो आप ज़रा ध्यान से सुनिएगा। ये जो पिंक कलर में है ये एच आई वी वायरस है और एच आई वी वायरस के बाहर ये G P one twenty protein है, इसको गैग प्रोटीन कहते हैं, और उसके अंदर जी पी फोर्टी वन प्रोटीन है जिसको भी गैग प्रोटीन कहते हैं। तो अभी यहाँ पर जो रिसर्च चल रही है जिसके बारे में आज बात कर रहा हूँ एन आई ए I D के, उसमें V C R three four zero one नाम की एंटीबॉडी इस्तेमाल की है जो जी पी वन ट्वेंटी को टारगेट करती है। तो एच आई वी किस तरह से इन्फेक्ट करती है C D four T cell को? C D four T cell भी इसी तरह राउंड होता है और जैसे एच आई वी के ऊपर इतने सारे जी पी वन ट्वेंटी के स्पाइक्स हैं, उसी तरह C D four T cell के ऊपर भी सी डी फोर रिसेप्टर्स के स्पाइक्स रहते हैं। ये डोमेन वन टू थ्री फोर ऐसे चार डोमेन्स है इसमें। और जी पी वन ट्वेंटी जो है उस उसे C D four T cell जो है आकर्षित करता है और उसके बाद सी सी आर फोर जो है आ, उसकी तरफ जी पी वन ट्वेंटी जाती है और फिर आ, जिस जैसे वो सी सी आर फोर की तरफ जाती है तब ये सी डी फोर रिसेप्टर जो है वो खींचने लगता है और वो एक हद तक ही खींच सकता है। उसके बाद जी पी वन ट्वेंटी को खींचना पड़ता है। जब जी पी वन ट्वेंटी खींचने लगती है तो आ, उसके अंदर से जी पी फोर्टी वन निकलता है और C D four T cell के स्किन के अंदर जाके आ, फिर यहाँ से R N A, viral R N A जो है सी डी फोर के अंदर छोड़ देता है। तो ये पूरी प्रक्रिया है। तो अगर कोई एंटीबॉडी जी पी वन ट्वेंटी को ही अटैक करे तो कितना अच्छा होगा। और इसमें दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर जी पी वन ट्वेंटी डिफेक्टिव रहे यानी कि दूषित रहे तो वो सी डी फोर के साथ आकर्षित नहीं होगी और वो सी डी फोर के साथ आकर्षित नहीं हुई तो वो खुलेगी नहीं, और वो खुलेगी नहीं तो वो आ, उस R N A, viral R N A जो है उसको सी डी फोर में डाल के इन इन्फेक्ट नहीं कर सकती, तो उसका साइकिल ही बंद हो जाएगा। इसकी वजह से क्या होती है कि एच आई वी बहुत म्यूटेट करती है, लेकिन उसके जितने भी म्यूटेटेड कॉपीज़ होगी जिसमें जी पी वन ट्वेंटी सही नहीं है वो वहीं समाप्त हो जाएंगे, लेकिन जिसमें जी पी वन ट्वेंटी सही है वो ही जाके इंसान को इन्फेक्ट करता है। तो उसकी वजह से जी पी वन ट्वेंटी जो है सदियों से एच आई वी की एकदम आ, कम से कम म्यूटेट हुई है। उसमें जो भी थोड़ी बहुत म्यूटेशन है वो आ, उसी हद तक है कि वो सी डी फोर को आकर्षित कर सके, बस इतने तक है। तो ये जो नया रिसर्च आया है उसमें ये V R C thirty four point zero one और वो बंदर के दो एंटीबॉडीज़ जो है वो जो है वो जाके जी पी वन ट्वेंटी के ऊपर चिपक जाते हैं, और एक बार वो जी पी वन ट्वेंटी के ऊपर चिपक जाते हैं तो फिर सी डी फोर के साथ चिपकना मुमकिन नहीं है। C C R five C X C R four कोई भी उसके काम नहीं आता और उसके वजह से जी पी फोर्टी वन नहीं खुलती और वायरस का आर एन ए जो है उसके अंदर ही अंदर रह जाता और पेशेंट इफेक्ट नहीं होता। तो ये है इस नए स्टडी की खास बात। और लोग पूछेंगे कि भाई ये प्रिवेंशन के लिए यूज़ होता है कि क्योर के लिए होता है। तो जैसे कि आपने देखा ये प्रिवेंशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि C D four T cell infect ना हो। अगर C D four T cell already infect हो गया हो तो फिर ये ये इस्तेमाल करने में कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि C D four T cell के अंदर से नए नए वायरस बनते जाएंगे और वो ब्लड के अंदर आते रहेंगे और इसकी वजह से इसे सिर्फ वैक्सीन की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है मेरे हिसाब से। और ये स्टडी में इन्होंने रिसस मकाक मंकी को यूज़ किया, यानी कि बंदर को यूज़ किया और उनमें ग्रुप्स बनाए, हर एक ग्रुप में अलग अलग एंटीबॉडी दिया और एक अलग ग्रुप रखा जिसमें प्लेसिबो दिया। प्लेसिबो का मतलब है वो दवा की तरह ही दिखता है लेकिन दवा नहीं होता है। आप समझ लीजिए ये होम्योपैथी की गोलियां होती है, वो गोलियां जो है वो प्लेसिबो होती है लेकिन उसके अंदर उन लोग मेडिसिन के ड्रॉप डालते हैं। जिस जिन गोलियों में ड्रॉप डाला हो वो दवा गिना जाएगा और जिन गोलियों में ड्रॉप नहीं डाला हो वो दवा नहीं गिना जाएगा क्योंकि उसमें सिर्फ गोलियां हैं लेकिन दवा नहीं है। तो जिसमें गोलियां हैं लेकिन दवा नहीं है उसको प्लेसिबो कहते हैं। तो जिन बंदरों को प्लेसिबो दिया था वो एक अलग ग्रुप उन्होंने रख दिया और जिनको अलग अलग एंटीबॉडी दी और कॉकटेल एंटीबॉडी दी उनको सब अलग अलग ग्रुप बना के रखा। तो इन जो ग्रुप को एंटीबॉडी दी इन्होंने, तो उस ग्रुप को पहले एंटीबॉडी दी including V R C three four point zero one और अलग अलग जो बंदर से दो अलग एंटीबॉडीज़ निकाले थे वो भी दी और दो डोज की मात्रा में दी। एक ग्रुप को हाई डोज दिया, दूसरे ग्रुप को लो डोज दिया और ये तीनों एंटीबॉडीज़ को अलग और जॉइंट में भी टेस्ट किया इसी तरह से। तो उसका रिजल्ट में उन्होंने पाया कि जिस ग्रुप को V R C thirty four point zero one antibody दिया था हायर डोज में, आ, उनको बिल्कुल एचआईवी नहीं हुआ, क्योंकि इनको सब एंटीबॉडी देने के बाद, आ, देने के थोड़े दिनों के बाद इमीडिएटली इनको एचआईवी का इंजेक्शन दिया ताकि उनको एचआईवी हो जाए। और इनमें से जिनको V R V R C thirty four point zero one high dose में दिया था उनमें से एक भी बंदर को एचआईवी नहीं हुआ, और जिसको लो डोज में दिया था उसमें 25% बंदर को एचआईवी हुआ, और जिनको प्लेसिबो दिया था उसमें हर एक बंदर को एचआईवी हो गया। तो इसके वजह से इनको लगता है कि डोसेज के हिसाब से ये एक वैक्सीन बन सकती है हाई डोज। अभी जो कि नॉन ह्यूमन प्राइमेट में हो गया है उसको ह्यूमंस में टेस्ट कर सकते हैं। और इसका दूसरा एक निष्कर्ष ये निकलता है या कंक्लूजन ये निकलता है कि फ्यूजन पेप्टाइड जो है जी पी वन ट्वेंटी उसकी ओर कोई भी एंटीबॉडी को डालो तो सिमियन ह्यूमन इम्यूनो वायरस के अगेंस्ट प्रोटेक्शन किया जा सकता है। तो simian human immuno deficiency virus जो है वो बंदरों का एचआईवी है, वो ह्यूमन एचआईवी के ही समान है, लेकिन जो कि बंदर में है इसलिए उसको सिमियन बोलते हैं। अभी यही टेस्ट ह्यूमंस में करनी चाहिए देखने के लिए कि सक्सेसफुल होती है कि नहीं। ये कब करने वाले हैं ये रिसर्च डॉक्यूमेंट में दिया नहीं है और कौन सी कंपनी कर रही है ये भी हमें बताया नहीं है। क्या एनआईएआईडी खुद ये प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाएगी ये भी नहीं बताया है। इसलिए हमने उनसे इंटरव्यू की मांग की थी कि आप हमारे साथ इंटरव्यू में आ जाइए, हम आप आपके साथ वार्तालाप करना चाहते हैं इसको अच्छी तरह से जानने के लिए, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। लेकिन दोस्तों मैं उनको कांटेक्ट करते रहूँगा और कभी ना कभी हमें इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, क्योंकि जो रिसर्च करते हैं वो उनका ध्यान तो रिसर्च में ही रहता है, वो नहीं जानते कि शायद नहीं जानते कि पेशेंट्स को कितनी इंफॉर्मेशन की ज़रूरत होती है और उनके बात करने से पेशेंट्स को कितना हौसला मिल सकता है, ये शायद वो नहीं जानते। लेकिन हम कोशिश करते रहेंगे और जैसे ही हमें खबर मिलेगा हम आप तक पहुंचा देंगे। तो ये इस हफ्ते का पहला वीडियो है, वेंसडे को आया है, मुझे मंडे को लाना था, देर के लिए माफ़ी चाहता हूँ और आपको दोबारा मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।